नमस्कार साथियों, responsiveclasses में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज के टॉपिक में हम देखेंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का भारतीय संविधान में योगदान पर निबंध। तो सबसे पहले लिखेंगे रूपरेखा और पहली हेडिंग में लिखेंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का परिचय, फिर लिखेंगे भारतीय संविधान सभा में डॉक्टर अंबेडकर की भूमिका, फिर लिखेंगे डॉक्टर अंबेडकर का योगदान, चौथी हेडिंग में लिखेंगे डॉक्टर अंबेडकर के विचार और दृष्टिकोण, पांचवी हेडिंग में लिखेंगे चुनौती और आलोचनाएं, छठी हेडिंग में लिखेंगे डॉक्टर अंबेडकर का स्थायी प्रभाव, सातवीं हेडिंग में लिखेंगे निष्कर्ष। फिर चलिए देखते हैं टॉपिक हमारा क्या है। तो सबसे पहले जितने भी हमने रूपरेखा में हेडिंग लिखे हैं उन्हीं हेडिंग्स को अंतर्गत हम सारी बातें लिखते जाएंगे। तो पहला हमारे हेडिंग था भूमिका। तो भूमिका में लिखेंगे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर भारतीय संविधान के शिल्पकार के रूप में विश्वविख्यात हैं। उनका योगदान केवल भारत के संविधान के निर्माण तक सीमित नहीं था, बल्कि उन्होंने एक आधुनिक समतावादी और न्यायपूर्ण समाज की नींव रखी। सामाजिक सुधारक, विधि विशेषज्ञ और राजनेता के रूप में डॉक्टर अंबेडकर का जीवन प्रेरणा और संघर्ष का अद्भुत उदाहरण है। फिर अगली हेडिंग हमारी आएगी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का परिचय। तो चलिए परिचय के अंतर्गत देखते हैं क्या देखेंगे। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को मध्य प्रदेश के महू नगर में हुआ। वह एक दलित परिवार में जन्मे थे, जिसे तत्कालीन भारतीय समाज में निम्न वर्ग समझा जाता था जाता था। उन्हें सामाजिक भेदभाव और अस्पृश्यता का सामना करना पड़ा। कठिन परिस्थितियों के बावजूद उन्होंने शिक्षा प्राप्त की और देश विदेश में उच्चतम स्तर की डिग्रियां हासिल की। उनके पास कानून, अर्थशास्त्र और राजनीति विज्ञान में अद्वितीय ज्ञान था। फिर लिखेंगे भारतीय संविधान सभा में डॉक्टर अंबेडकर की भूमिका। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के स्वतंत्र होने के बाद डॉक्टर अंबेडकर को संविधान सभा की मसौदा समिति यानी कि ड्राफ्टिंग कमेटी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया। यह भारत के भविष्य के लिए उनके महत्व को दर्शाता है। उन्होंने संविधान के निर्माण में गहन गहन अध्ययन और दूरदर्शिता का परिचय दिया। और इसके अंतर्गत देखेंगे डॉक्टर अंबेडकर का योगदान। तो समानता का सिद्धांत दिया डॉक्टर अंबेडकर ने। भारतीय समाज में व्याप्त जातिवाद और असमानता को समाप्त करने के लिए संविधान में समानता का प्रावधान किया। उन्होंने यह सुनिश्चित किया कि सभी नागरिकों को जाति, धर्म, लिंग या भाषा के आधार पर कोई भेदभाव नहीं झेलना पड़े।
अनुच्छेद 14 से 18 तक उन्होंने समानता के अधिकार को स्पष्ट रूप से परिभाषित किया। फिर लिखेंगे अधिकारों का संरक्षण। संविधान में मौलिक अधिकारों, फंडामेंटल राइट्स को प्रमुख स्थान दिया गया, जो नागरिकों को उनके बुनियादी अधिकारों की गारंटी देते हैं। इन अधिकारों में स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार और शोषण के खिलाफ अधिकार शामिल हैं। सामाजिक न्याय की स्थापना। डॉक्टर अंबेडकर ने विशेष रूप से अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण की व्यवस्था की ताकि वे समाज में मुख्य धारा में शामिल हो सकें। उन्होंने सामाजिक और शैक्षिक पिछड़ेपन को समाप्त करने के लिए संविधान में विशेष अनुच्छेदों का प्रावधान किया। चौथी हेडिंग में लिखेंगे धर्मनिरपेक्षता और स्वतंत्रता। डॉक्टर अंबेडकर का दृष्टिकोण एक धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना का था, जहां सभी धर्मों को समान अधिकार मिले। उन्होंने यह सुनिश्चित किया कि नागरिकों को अपने धर्म का पालन करने, प्रचार करने और प्रसार करने की स्वतंत्रता हो। यह अधिकार अनुच्छेद 25 से 28 में निहित है। पांचवी हेडिंग में लिखेंगे संविधान की विस्तृत संरचना। डॉक्टर अंबेडकर ने यह सुनिश्चित किया कि भारतीय संविधान विस्तृत और व्यापक हो। इसमें केंद्र और राज्यों के बीच अधिकारों का स्पष्ट विभाजन, संघीय ढांचा, आपातकालीन प्रावधान और न्यायिक स्वतंत्रता शामिल है। छठा है श्रमिकों और महिलाओं के अधिकार। डॉक्टर अंबेडकर ने श्रमिकों के लिए काम के घंटे निर्धारित किए, न्यूनतम मजदूरी की व्यवस्था की और महिलाओं को समान अधिकार दिलाने पर जोर दिया। उन्होंने संविधान में ऐसे प्रावधान जोड़े जो श्रमिकों और महिलाओं की स्थिति में सुधार ला सके।
सातवां है न्यायिक और विधायी संतुलन। डॉक्टर अंबेडकर ने न्यायपालिका और विधायिका के बीच संतुलन बनाए रखने के लिए कई महत्वपूर्ण प्रावधान किए। उन्होंने यह सुनिश्चित किया कि न्यायपालिका स्वतंत्र रहे और विधायिका पर किसी भी प्रकार का अनुचित प्रभाव न पड़े। आठवां लिखेंगे शिक्षा और आर्थिक विकास पर ध्यान। डॉक्टर अंबेडकर का मानना था कि शिक्षा ही समाज को प्रगतिशील और समा समतावादी बना सकती है। उन्होंने संविधान में शिक्षा को सभी के लिए सुलभ बनाने की बात कही। इसके अतिरिक्त उन्होंने आर्थिक योजनाओं और संसाधनों के न्यायपूर्ण वितरण पर भी बल दिया। डॉक्टर अंबेडकर के विचार और दृष्टिकोण, समाजवाद और लोकतंत्र। डॉक्टर अंबेडकर ने भारतीय समाज में समाजवादी दृष्टिकोण को बढ़ावा दिया। उनका मानना था कि लोकतंत्र केवल राजनीतिक नहीं बल्कि सामाजिक और आर्थिक समानता भी लाना चाहिए। अस्पृश्यता का अंत। डॉक्टर अंबेडकर ने डॉक्टर अंबेडकर ने जीवन भर अस्पृश्यता के खिलाफ लड़ाई लड़ी। उन्होंने इसे समाप्त करने के लिए सामाजिक जागरूकता फैलाने के साथ साथ कानूनी प्रावधान भी सुनिश्चित किए। फिर लिखेंगे संविधान के प्रति समर्पण। डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान के महत्व को समझाते हुए कहा, संविधान केवल एक दस्तावेज नहीं बल्कि यह देश के लिए जीवन का मार्गदर्शक है। चुनौतियाँ और आलोचनाएँ। संविधान निर्माण के दौरान डॉक्टर अंबेडकर को कई चुनौतियों का सामना करना पड़ा। कुछ वर्गों ने उनके आरक्षण के प्रावधानों की आलोचना की, जबकि अन्य ने संविधान को अत्यधिक विस्तृत बताया। इसके बावजूद डॉक्टर अंबेडकर ने अपने सिद्धांतों पर अडिग रहते हुए संविधान को समयानुकूल बनाया। तो चलिए आगे देखते हैं डॉक्टर अंबेडकर का स्थायी प्रभाव। डॉक्टर अंबेडकर के विचार और उनके द्वारा निर्मित संविधान आज भी भारतीय लोकतंत्र की नींव है। उन्होंने न केवल एक मजबूत राजनीतिक संरचना तैयार की, बल्कि एक ऐसा समाज बनाने का सपना देखा जो समता और स्वतंत्रता के सिद्धांतों पर आधारित हो।
अंततः निष्कर्ष में लिखेंगे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का भारतीय संविधान में योगदान अमूल्य है। उनके विचार और सिद्धांत केवल उनके समय के लिए नहीं, बल्कि आज और आने वाले समय के लिए भी भी प्रासंगिक हैं। उन्होंने भारत को एक ऐसा नींव दी जो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक रूप से न्यायपूर्ण और सशक्त है। उनका जीवन और कार्य हमें सिखाता है कि ज्ञान, संघर्ष और समर्पण से असंभव को भी संभव बनाया जा सकता है। हम भारतीय संविधान के प्रति जितने समर्पित होंगे, उतना ही हमारा देश मजबूत और विकसित होगा।